हमें पाँच आधार या बेस पर x की घात तीन का लघुगणक को हल करना है। तो चलिए एक बार फिर इसे दूसरे तरीके से लिखते हैं। फिर आप बता पाएँगे कि यह और आसान हुआ या नहीं। मुझे लगता है कि इसके लिए जो लघुगणक गुणधर्म यानी लॉगरिथम प्रॉपर्टी हमें प्रयोग करनी चाहिए वो ये है कि अगर हम x आधार पर, चलिए यहाँ दूसरे अक्षरों का प्रयोग करते हैं, तो अगर हम x आधार पर y की घात z का लघुगणक लेते हैं तो ये z गुणा x आधार पर y का लघुगणक के बराबर होगा। अब हम कह सकते हैं कि ये हमारा लघुगणक गुणधर्म या लॉगरिथम प्रॉपर्टी है। इससे हमें पता चलता है कि अगर हम दिए गए आधार पर किसी संख्या की घात या पावर का लघुगणक लेते हैं तो हम घात को बाहर लिखकर उसे दिए गए आधार पर किसी संख्या या यूँ कहें कि यहाँ y का लघुगणक से गुणा कर सकते हैं। अब हम यहाँ इस गुणधर्म का प्रयोग कर सकते हैं। और इस प्रश्न को हल करने के बाद मैं बताऊँगा कि यह किस प्रकार सही है। यह हमें घातांक गुणधर्म या एक्सपोनेंट प्रॉपर्टीज़ से प्राप्त होता है। अगर हम इसका प्रयोग यहाँ करते हैं तो हमें पाँच आधार पर x की घात तीन का लघुगणक प्राप्त होगा। यहाँ ये घातांक या एक्सपोनेंट है जो z के समान है। तो हम कह सकते हैं कि ये तीन गुणा पाँच आधार पर x का लघुगणक के बराबर होगा और हमने इसे हल कर लिया है। यहाँ इस गुणधर्म यानी प्रॉपर्टी का प्रयोग करते हुए हमने इसे दूसरे तरीके से लिख दिया है, या यूँ कहें कि ये एक तरह का सरलीकरण या सिंप्लीफिकेशन है, क्योंकि हमने इस लघुगणक से घातांक को बाहर कर लिया है और अब इसी संख्या से हम लघुगणक में गुणा कर रहे हैं। आइए अब सोचते हैं कि ये सही कैसे है। मान लेते हैं कि a की घात b बराबर c है, जैसा कि हम जानते हैं कि ये चरघातांकी समीकरण या एक्सपोनेंशियल इक्वेशन के रूप में लिखा हुआ है। तो अगर हम इसी को लघुगणक समीकरण या लॉगरिथमिक इक्वेशन के रूप में लिखना चाहें तो हम इसे a आधार पर c का लघुगणक बराबर b लिख सकते हैं। दूसरे तरीके से हम कह सकते हैं कि a की घात कितनी होनी चाहिए जिससे हमें c प्राप्त हो। तो यहाँ हमने इसकी घात b लिया, जिससे हमें a की घात b बराबर c मिलता है। ठीक है, अब समीकरण के दोनों पक्षों को लेते हैं और उन्हें घात d तक बढ़ाते हैं। इसे उसी जगह लिखने के बजाय मैं इसे फिर से यहाँ लिखता हूँ। तो अब मैंने मूल समीकरण a की घात b बराबर c को यहाँ फिर से लिख दिया। चलिए अब इसके दोनों पक्षों को घात d तक बढ़ाते हैं। मैं यहाँ बड़े अक्षरों का प्रयोग करूँगा, तो यहाँ b होना चाहिए। दरअसल मैं छोटे अक्षरों का प्रयोग कर रहा हूँ, तो यहाँ ये c छोटे अक्षर में है। अब मैं इसे घात d तक बढ़ाऊँगा और अब इसे भी घात d तक बढ़ाऊँगा। ज़ाहिर है कि दोनों एक दूसरे के बराबर होंगे। अगर हम दोनों पक्षों को समान घात से बढ़ाते हैं तो इनके बीच समानता अब भी कायम रहेगी।
अब हम घातांक गुणधर्म के बारे में जो जानते हैं, उसका प्रयोग यहाँ कर सकते हैं। मान लीजिए कि अगर हमारे पास a की घात b है और हम उसे घात d तक बढ़ाते हैं तो घातांक गुणधर्म के अनुसार हम कह सकते हैं कि ये a की घात b गुणा d के बराबर होगा। हम यहाँ घातांक गुणधर्म के बारे में जो जानते हैं, उसके अनुसार ये a की घात b के बराबर है। अब हमारे पास है a की घात bd बराबर c की घात d है। और अगर हम इस चरघातांकी समीकरण को लघुगणकीय समीकरण के रूप में लिखना चाहते हैं तो हम इसे a आधार पर c की घात d का लघुगणक बराबर b गुणा d कह सकते हैं। अब पता करते हैं कि a की घात कितनी बढ़ानी होगी कि उसका मान c की घात d के बराबर हो जाए। तो हम कह सकते हैं कि इसे प्राप्त करने के लिए हमें इसे घात b गुणा d तक बढ़ाना होगा। लेकिन देखते हैं कि हम b के बारे में क्या जानते हैं। हम पहले से ही जानते हैं कि b ठीक यहाँ इसके बराबर है। तो अगर हम इसे यहाँ b के बदले में लिखते हैं तो हम इसे a आधार पर c की घात d का लघुगणक बराबर bd या db भी कह सकते हैं। तो यहाँ d गुणा b यानी b की जगह a आधार पर c का लघुगणक लिख सकते हैं। इस तरह हमने ये गुणधर्म व्युत्पन्न यानी डिराइव कर लिया है। इसलिए यहाँ a आधार पर c की घात d का लघुगणक यहाँ d गुणा a आधार पर c का लघुगणक के समान है, जिसे हमने अभी अभी यहाँ लागू किया है।